आमतौर पर एक इंसान में दो किडनियां होती हैं। अगर किसी वजह से किडनी खराब हो जाए तो ट्रांसप्लांट के जरिए नई किडनी लगा दी जाती है और पुरानी किडनी को हटा दिया जाता है। लेकिन क्या आपने कभी पांच किडनियों वाले इंसान के बारे में सुना है? चेन्नई के अस्पताल में एक मरीज है जिसके शरीर में पांच किडनियां हैं। उसका तीसरी बार kidney transplant हुआ है। चेन्नई का नामी प्राइवेट अस्पताल है Madras Medical Mission. अस्पताल के अनुसार उनके यहाँ भर्ती एक मरीज की 14 साल की उम्र में किडनी फेल हो गई थी। बेहद कम उम्र में ही उसकी ट्रांसप्लांट सर्जरी करनी पड़ी। ये उन्नीस सौ चौरानवे का साल था। इसके 9 साल बाद फिर से मरीज की परेशानी बढ़ी तो फिर से 2005 में ट्रांसप्लांट किया गया। इस दौरान लगाई गई किडनियां 12 साल तक चली, लेकिन मरीज के अनियंत्रित hypertension के कारण ये ट्रांसप्लांट भी पूरी तरह कामयाब नहीं हो सका। इसके बाद 4 साल तक वह डायलिसिस कराता रहा, मगर धीरे-धीरे स्थिति जटिल होती जा रही थी। इसके बाद इसी साल मार्च महीने में उसकी तीसरी बाईपास सर्जरी भी की गई। हालत में सुधार न होने पर 10 अगस्त को मरीज की तीसरी kidney transplant सर्जरी की गई। अस्पताल का दावा है कि ऑपरेशन कामयाब रहा, लेकिन अनोखी बात यह सामने निकल कर आई कि ट्रांसप्लांट के दौरान मरीज की पुरानी किडनियों को नहीं निकाला गया। ऐसा क्यों? ट्रांसप्लांट करने वाले Dr S Saravanan ने इसका जवाब दिया। उन्होंने कहा कि पहले बाहर से लगाई गई और स्थायी किडनियों को इसलिए नहीं हटाया गया ताकि ज़्यादा ब्लीडिंग ना हो और मरीज की जान को खतरा ना हो। Dr Saravanan ने बताया कि ट्रांसप्लांट के वक्त दिक्कतें भी कई आई। उनके मुताबिक तीन बड़ी समस्याएं थी। पहली ये कि नई किडनी को फिट करने के लिए शरीर में जगह कम थी। दूसरी ये कि रक्त वाहिकाओं को गुर्दे की वेन से जोड़ना था। तीसरी ये कि पहले की सर्जरी में ब्लैडर जख्मी हो गया था, जिसके कारण बहुत ज़्यादा एंटीबॉडी पैदा हो रही थी। इन सबको देखते हुए ट्रांसप्लांट किया गया जो कामयाब रहा। Dr Saravanan ने दावा किया है कि ऐसा ट्रांसप्लांट शायद ही विश्व में कहीं हुआ होगा। ये बहुत ही असाधारण सर्जरी है जिसका भारत में अभी तक एक रिसर्च पेपर भी प्रकाशित नहीं हुआ है। डॉक्टर ने आगे कहा कि कुछ और महीनों तक मरीज की स्थिति को बारीकी से मॉनिटर किया जाएगा ताकि ये पता चल पाए कि उसका इम्यून सिस्टम नए अंगों को परेशानी तो नहीं पहुंचा रहा। साथ ही इसका भी ध्यान रखना होगा कि मरीज का ब्लड प्रेशर कोई नई दिक्कत ना खड़ी कर दे। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे इंटर्नशिप कर रहे रौनक बेहड़ा ने। आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से देश में हालात कुछ ठीक नहीं हैं। आप लोग भी सुरक्षित रहिए और अपने घरों के अंदर रहिए। घर से बाहर सिर्फ तभी निकले जब कोई ज़रूरी काम हो। जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें तो मास्क ज़रूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अगर आपने अब तक कोरोना वैक्सीन की डोज नहीं ली है तो वैक्सीन भी ज़रूर लगवा लें। आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। शुक्रिया।
आपको सेहतमंद बनाने, हेल्थ की दुनिया के सब हाल बताने, आपको आपकी बॉडी के और करीब लाने, एक्सपर्ट्स के जरिए आपकी अवेयरनेस चमकाने, तंदुरुस्त रहना होगा नई लत। देखिए The Lallantop पर सेहत, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे।